नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका साइंस चर्णी में जैसा कि हम लोग जानते हैं भारत में पुंजिवाद सामंतवाद के अलावा एक और क्लेस जातिवाद के रूप में भी घुसा और घुसाया गया हुआ है हम सभी देखते हैं कि एक समान एक छेत्र एक देश में होने के बाद भी कुछ लोग जातिय रूप से खुद को बड़ा महसूस करते हैं और दूसरों को नीचा दिखाते रहते हैं कुछ लोग सैक्षनिक समाजिक आर्थिक रूप से आगे हैं तो कुछ लोग पीछे जो पीछे हैं वो क्यों पीछे हैं या बहुत कम लोग जानते हैं आखिर क्या कारण था कि वो पीछे रह गयें क्या उन्हें जान बूझकर सड्यंत्रकारियों ने पीछे कर दिया या वो खुद से ही पीछे रह गयें इन प्रश्णों के उत्तर बाबा साहब जान गए थे और उन्होंने डिक्टेट भी किया कि इन सब की जड़ एक किताब है जिसका नाम है मनु इस्मृति और फिर उस मनु इस्मृति को 25-26 दिसंबर 1927 में उन्होंने सारोजनिक रूप से दहन किया आज का वीडियो अंतिम तक देखें यह वीडियो से कुछ ऐसे रहस्यों से परदा उठेगा जिसे भारत की लगभग 90% से ज्यादा पबलिक अभी भी अंजान है दरसल मनु इस्मृति भारतियों को मानसिक, सैक्षनिक और आर्थिक रूप से गुलाम बनाने की साजिस है यूं तो मनु इस्मृति में सुद्रों को गुलाम बनाने उत्पिडन करने की बात सभी जानते हैं लेकिन यह बहुत कम लोग जानते हैं कि मनु इस्मृती का सुद्र भारत का पिछड़ा वर्ग है आज के SCST के लिए मनु इस्मृती में अत्यांज सब्द इस्तमाल हुआ है ब्रामणवाद में अत्यांज को हमेशा ही सहरों से बाहर रखा गया उन्हें किसी भी अपने क्रिया कलाप में सम्मिलित नहीं किया गया जबकि मनु इस्मृती का सुद्र जो की पिछड़ा वर्ग है हमेशा उत्पिड़न का सिकार होता रहा और आज भी वो अन्य वर्गों की तुलना में काफी पीछे है जबकि कुछ ऐसे भी ठेकेदार मार्केट में घूम रहे हैं जो मनु इस्मृती को अभी भी समर्थन दे रहे हैं और बोल रहे हैं यही भारत का सविधान है उनके रिसी मुनियों का सविधान है जो की पूरी तरह से सड्यंत्र का हिस्सा है इस वीडियो में मैं मनु इस्मृती के कुछ ऐसे स्लोग प्रस्तूत करूँगा जिसे देखकर आप इस सड्यंत्र को अच्छी तरह से समझ जाएंगे यू तो भारत में 28-30% ACST जबकि सुद्र जो की पिछड़ा वर्ग है वो 60% के करीब है फिर यहां पर यह प्रस्ण उठता है कि इतनी बड़ी अबादी को मुठी भर लोगों ने मनु इस्मृती के माध्यम से कैसे गुलाम बना लिया दरसल गुलाम बनाने के लिए कुछ सड्यंत्र की जरुरत होती है और उसी सड्यंत्र का नाम मनु इस्मृती है सुद्रो को गुलाम बनाने के लिए मनु इस्मृती में पहले उनके आत्मसम्मान को गिराया गया फिर उन्हें सिक्षा के अधिकार से रोका गया फिर उनकी आर्थिक यानि की धन रखने नहीं दिया गया और फिर उन्हें समाजिक रूप से लाचार बना दिया गया और जब इस तरह का कोई वर्क बन जाएगा तब उससे आप आसानी से गुलामी करवा सकते हैं और फिर उसका उत्पड़न कर सकते हैं तो इस तरह से पिछड़े वर्क को पीछे किया गया अब ये सारी बाते मैं अपने तरफ से नहीं कह रहा हूँ मनु इस्मृति के कुछ स्लोक देखिए उससे आपको असपष्ठ हो जाएगा अब कुछ लोग यहां पे मिलाउटी मिलाउटी भी कह सकते हैं कि ये किताब मिलाउटी है तो मैं आपको बता दूं कि मार्केट में जो भी मनु स्मृति उपलब्ध है उसमें से तीन मनु संसार के व्रिधी के लिए मुख, बाहू, जंगा और चरण से क्रमसह ब्रामण, छत्रिय, वैस्य और सुद्र को उत्पन किया। यानि कि सुद्र के आत्म सम्मान को नीचा दिखाया गया है। कर देता है कि वह सेवा के लिए ही बना है, यानि कि गुलामी के लिए। और यहां से एक बात और भी अस्पष्ट होती है कि यह SCST, जिसे कि उस समय अंटचेबल भी कहा जाता था, उसके लिए यह इस्तिमाल नहीं हो रहा है, बलकि लिए पिछडे वर्ग के लिए इस्तिमाल ह क्योंकि अंटचेबल लोगों को तो छूने तक का अधिकार नहीं था, उन्हें सहरों से दूर रखा जाता था, तो वो सेवा कैसे करते, ब्रामण का आत्मसम्मान गिराने के लिए सबसे महत्वपुल्ण होता है किसी विव्यक्ति का नाम, तो मनु इस्मृती में सुद्रू का आत्मसम्मान गिराने के लिए उनके नाम को बहुत ही निंदा युक्त या कह सकते है कि खराब नाम रखने का आदेश देता है, ताकि वो जिन्दगी भर अपने इस नाम के कारण कभी भी आत्मसम्मानित ना हो सके, अध्याय 2.31 स्लो, ब्रामण का मंगलवाचक, छत्रिय का बलवाचक, वैस्य का धनसे युक्त और सुद्र का निंदा से युक्त नाम रखना चाहिए, यही कारण है कि आज भी आप देखेंगे कि जितने भी पिछडे वर्ग हैं, उसमें से अधिकांस लोग अभी भी अपने बच्चों का नाम करण ब्रामण को बुला कर कर करवा लेकिन यह जो नियम बनाया गया, यह नियम इसलिए बनाया गया, ताकि ब्रामण आकर किसी के बच्चे का नाम रखे और मनु इसमृति के हिसाब से नाम रखे, यानि कि आत्मसम्मान का जो नाम है वो गिरा हुआ रखे और ताकि जिंदगी भर वो सुद्र कभी नाम से सम् नाम रखना चाहिए तो यहां से भी अस्पश्ट हो रहा है कि जो कुछ लोग कहते हैं कि वइड़ बेवस्ता गुर्वाचक है विशेषडं है यह पूरी तरह से गलत सावित हो रही है क्योंकि एक ही घर में एक बच्चा पढ़ लिख ले तो वो ब्रामध हो जाएगा और एक बच्चा न पढ़े तो वो सुद्र हो जाएगा और जब सुद्र हो जाएगा तो उसका नाम निंदयुक्त होगा और जो पढ़ लिख लेगा उसका ब्रामण जैसा नाम होगा ऐसा तो कहीं होता नहीं है दूसरी बात कि उसी घर में एक बच्चा बिजनिस करने लगे तो क्या उसका टाइटल गुप्त यानि कि गुपता रखा जाने लगेगा तो ये पूरी तरह से मनुस्मिर्ती जातिवाद की बात करता है और जो लोग ये कहते हैं कि नहीं वर्ण तो स्रिफ गुण है वो कोई भी हो सकता या पूरी तरह से फरजी है कुछ और आप सुलोक लेखेंगे तो पूरी तरह से असपष्ट हो जाएगा कि मनुस्मिर्ती जातिवाद की ही बात करता है और पूरी तरह से सुद्रों के उत्पिरन की ही बात करता है तो यहाँ पे असपष्ट रूप से मनुस्मिर्ती किसी सुद्र के नाम को ही निंदा युक्त रह कर उसे जिन्दगी भर अपमानित करने की आधेश देता है सेकेंड, एजुकेशन से दूर कर देना अब सवाल यह है कि यह जो मनुस्मृति की बाते हैं वह कोई ब्यक्ति क्यों माने तो उसके लिए अनपढ होना जरूरी है तो इसलिए मनुस्मृति सुद्रो को एजुकेशन से वे दूर रखने की सलाह देता है अध्याय 480 स्लोक सुद्र को युक्ति न बताएं उचिस्ट और हवी का से सांस न दे उसे धर्म और वरत का प्रत्यक्ष उपदेश भी न दे यानि कि यहां clear-cut यह बताया जा रहा है कि सुद्र को कोई अच्छी सलाह नहीं देनी है और किसी वितरह का कोई उपदेश भी नहीं देना है अब इसी का अगला स्लोक देखें जो दूसरे धर्म का उपदेश और वरत का आदेश करता है वह उस सुद्र के साथ असंवरित नामक अंधकार में नरक में जागिरता है यहां भी यह पूरी तरह से बताया जा रहा है कि सुद्र को अगर कोई दूसरे धरम का उपदेश या वरत रख रहा है तो वह सुद्र की तरह अंधकार में नरक में जागिर रहा है यानि सुद्र को यहां भी किसी दूसरे धरम का भी उपदेश नहीं सुनना है न ब्रत रखना है पूरी तरह से अपने एजुकेशन से दूर और किसी दूसरे धरम के भी एजुकेशन से दूर अध्याय 3, 156 लोग वेतन लेकर पढ़ाने वाला, वेतन देकर पढ़ने वाला, सुद्र से पढ़ने वाला, या सुद्र को पढ़ाने वाला कटू भासी, सध्वा या विद्वा के पेट से परपुरुस द्वारा उत्पन ब्रामण, देव और पित्रय, दोनों कारियों से त्याजिय है, त्याजि कि बात हो रही है अन्यथा वह किसी को पढ़ाएगा कैसे अगर एक शुद्र पढ़ा हुआ है और फिर भी वह सूद्र गहा रहा इसका मतलब कि उसकी जाती इसी में आके यह कहा जा रहा है कि सूद्र को पढ़ाने वाला, अब बताईए इस्से भी अस्पष्ट हो रहा है कि जाती की ही बात हो रही है, एक सूद्र का बच्चा जो है उसको अगर आप पढ़ाओगे नहीं, तो वो पढ़ेगा कैसे, और एक ब्रामर का ही बच्चा है, अगर नहीं पढ़ रहा है, तो आप उसे सुद्र कह दो, अगर गुणवाचक है तो फिर उसे पढ़ाओगे ही नहीं, क्योंकि सुद्र को पढ़ाने वाला प्रतिवन्दित है, खुल मिलाके यह स्वाथ चल रही है कि सुद्रो को एजुकेशन से बिल्कुल भी दूर कर देना है, अब जब एजुकेशन से भी सुद्र दूर हो जाएगा, तो बचता है उसकी आर्थिक इस्तिती, अगर किसी सुद्र के पास एजुकेशन नहीं है, सम्मान नहीं है, लेकिन उसके पास अगर संपदा है, तो भी वो गुलाम होने से मना कर सकता है, तो इसलिए मनु इस्मृति सुद्रो को गुलाम बनाने के लिए उन्हें धन छीन लेने की भी बात करती है, अध्याय 8, 417 स्लो, काम आपढ़ने पर असमंधित सुद्र का धन ब्रामःड बेरोक ले सक क्योंकि उसका अपना धन कुछ नहीं है, सब धन उसके स्वामी का है, अब यहां पे प्रामःडवाद का वह मनुवादी चेहरा दिखता है, जो एक लुटेरा, एक अमानुय परजीवी की तरह सुद्र से धन छीन लेने की बात करता है, एक और स्लोक देखे, अध्याय 10, 129 धन संचय करने में समर्थ होता हुआ भी सुद्र धन का संग्रहना करे, क्योंकि धन को पाकर सुद्र ब्रामःड को ही बाधता है, देखा, यहां पे इनका चेहरा ली उजागर हो गया, कि अगर धन मिल गया सुद्र को, तुव ब्रामःड को बाधता है, मतलब उससे आगे जा सकता है, यह ब्रामःड को उससे दिक्कत हो सकती, तो इसलिए भी सुद्र को नीचे रहना, पीछे रहना जरूरी है, गुलाम बनाये रखना जरूरी है, इसलिए उसका धन भी छीन लेना जरूरी है, इसकी वकालत करता है मनुस्मृति, अब जब उसे आत्मसमान रूप से, सेक्षनिक रूप से, और आर्थिक रूप से पंगु बना दिये, तो अब बचता है कि उसे समाजिक रूप से गुलाम बना देना, इसकी वकालत में मनुस्मृति, अध्याय 9-3-3-4 स्लोक में लिखता है, वेदों को जानने वाले ब्रामःडों की और यसस्वी ग्रियस सेवा करना ही सुद्रू को स्वर्ग देने वाला परमध्रम है, किलियर कट यहाँ पे बात हो रही है कि सुद्र का काम क्या है, ब्रामडों की सेवा करना, अध्याय 9-3-3-5 स्लोक में लिखता है, अब यहाँ किलियर किलियर यह बात लिखी हुई है कि सुद्र ब्रामण पे अगर आसरित हो तभी वह उतक्रिष्ट जाती को पाएगा अन्यथा वो निक्रिष्ट ही रह जाएगा यानि कि यहां भी ब्रामण की गुलामी की बात हो रही है अब जब उसके धन छीन लिया गया गुलाम भी बना लिया गया तो फिर सुद्र अपनी जीवी का कैसे चलाएगा उसके लिए मनुस्विर्ति अध्याय 10-101 के स्लोक में लिखता है ब्रामण की सेवा करते हुए यदि सुद्र का जीवन निर्वाह न हो तो छत्रिय की सेवा करे यदि उससे भी पेट न भरे तो धनिक वैसे की सेवा कर जीवन निर्वाह करे यानि कि सुद्र को जिंदगी पर गुलामी रहना है चाहे ब्रामण की या छत्रिय की या फिर वैसे की इसी के अगले स्लोक में देखें वह सुद्र स्वर्ग के लिए या दोनों स्वार्थ और परमार्थ के लिए ब्रामणों की ही सेवा कर पुल मिला है कि सुद्र को कैसे भी करके ब्रामण की सेवा करनी ही करनी है यह मनुस्मृति वकालत कर रहा है अब इसी का अगला स्लोक देखें ब्रामण की सेवा करना ही सुद्र का विशिस्ट कर्म कहा गया है इस कारे से भिन वह जो कुछ कारे करता है वह उसके लिए निस्फ पुराना वस्त्र, सारहिन अन, पुराना ओढ़ना और विच्छावना देना चाहिए। तो इस तरह से सुद्रों की गुलामी कराने के लिए और फी कई सारे स्लोक हैं, लेकिन समय की कमी के कारण मैं कुछ चुनिंदा स्लोकों को ही यहां पेस कर रहा हूँ। सुद्रों का उत्पिरन किया है। यह है पनिस्मेंट के रूम और यह सुद्रों के लिए है। इसी आठवे चेप्टर के इसके पहले के कुछ स्लोकों को देखें तो साह पता चलता है कि सुद्रों के साथ भ्यंकर रूप से भेधभाव किया गया है पनिस्मेंट में। जैसे 267 स्लोक को देखें। जाती गरहन पुर्वक बुरी बात कहे तो जलती हुई दस अंगुल की लुह सलाका उसके मुह में डाल देनी चाहिए। यह है मनुवान। इसी का अगला स्लोक देखें। यदि सुद्र अहंकार वस किसी ब्रामण को धरम का उपदेश करे तो राजा उसके मुह और कान में खौलता हुआ तेल डलवा दे। इससे आप समझ सकते हैं कि सुद्रों के सांथ जो उत्विड़न होता रहा है जीव काट देना, कान में पिघला कर तेल डाल देना या मुह में लोह सलाका डाल देना यह कहां से आया है। जबकि इस तरह के सब्द किसी छत्रिय वैसे या ब्रामण के लिए नहीं है सिर्फ और सिर्फ सुद्र के लिए। यह है धरम के धंधे बाजों का सविधान पिछड़े वर्ग के लिए। आप समझ सकते हैं कि पिछड़ा वर्ग आज तक इतना पिछड़ा क्यों रहा। तो और निसकर्स के रूप में मनुस्मृति एक सडेंत्र थी भारत में एक बहुत बढ़ी जनसंख्या को साररिक, आर्थिक, सैक्षिनिक और मांसिक रूप से गुलाम बनाने की। जोतिबा फूले, जगदेव कुस्वाह, गुरुनानक देव सहित, दसो गुरुओ तथा इन ज मनुस्मृति नामग गंदगी को पहचान कर ताबूत में डाल दिया। बहुत बढ़ी जनसंख्या को गुलाम बना दिया गया। और जब कोई गुलाम होगा, तो अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए लोग बट जाएंगे और यही कारान था कि भारतिये लोग आपस में बटे रहें। और इसलिए भारत को कई बार गुलामी भी झेलनी तो आज बस इतना है धन्यवाद।